जब जुड़े लोग से लोग वोट से वोट बने तब लोग तंत्र का सिस्टम मत दाता जुड़ते जाए बने तब ऐसा नया कनेक्शन मत दाता जुड़ते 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 जुड इनों में हमारे नए वोटर बनने वाले हैं ना? तो बस आज इसी काम के लिए आया था वहां का काम पूरा हुआ तो यहां आ गया वाँ! चाचा जी, नए और आने वाले वोटर्स को राह दिखाना पुराने वोटर यानि हमारा करतवया है सही कहा भारत आपने वैसे इस बार हमारे मतदाता जंक्शन का विशे भी first time voter ही है चाचा जी वहा बच्चो अब देर ना करते हुए हमारे श्रोताओं का भी कारिक्टर में स्वागत कर लेते हैं जी चाचा जी तो श्रोताओं हमारे मतदाता जंक्शन में हर बार की तरह इस बार भी जुड़ने के लिए आपका आभार अभिनंदन जी हाँ साथियों आपका बहुत बहुत स्वागत है मतदाता जंक्शन में लीजे कलपना जी का भी मेसेज आ गया वो भी पहुंचने ही वाली है बतदाता इस लोक तंत्र की शान है जन्मत ही इस देश की पहचान है हर व्यस्त को मतदाता हम तुरक बनाए है अर सह भागी बन हर चुनाव में फर्ज निभाई वाँ संगीत से उर्जा आ गई चाचा जी तो आज हम सबसे पहले वोटर रेजिस्ट्रेशन के प्रोसेस से शुरुआत करते हैं क्योंकि वहीं से एक भारती नागरिक का मतदाता बनने का सफर शुरू होता है बिल्कुल ठीक है तुमने बच्चे लेकिन कुछ शर्तों का पूरा होना तो जरूरी है जैसे वो भारत का नागरिक हो 18 साल का हो और जहां से वोट देना चाहता है वहां का निवासी हो अगर आप ये सब शर्ते पूरी करते हैं तो आपको फॉर्म 6 भरना होगा ये फॉर्म मतदाता सूची में नाम चड़वाने के लिए भरा जाता है और इस फॉर्म के साथ डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ, हाल में खिची फोटो और एड्रिस प्रूफ की फोटो कॉपी देनी होती है ओफ लाइन आवेदन करने के लिए आपको फॉर्म 6 की दो कॉपी भरनी होती है ये फॉर्म आपको Electoral Registration Officer या Assistant Electoral Registration Officer या Booth के लेवल के अधिकारियों से मुफ्त मिल सकता है इसके बाद जरूरी डॉकुमेंट के साथ अब खुद संबंधित Electoral Registration Officer या Assistant Electoral Registration Officer के पास जाकर जमा कर सकते हैं या फिर आप पोस्ट के जरिये भी ये फॉर्म दे सकते हैं साथ ही आप अपने इलाके के बूत लेवल के अधिकारी को भी ये फॉर्म भर कर दे सकते हैं चाचा जी आजका तो सब का मोबाईल से या डिजिटल माध्यमों से भी तो हो जाता है ना यानि ओनलाइन उसके बारे में कुछ बताईए ना मैंने सब कुछ सुन लिया सब को मेरा नमस्कार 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 कलपना डिटी आओ हम सब वोटर रिजिस्टर्शन की आउनलाइन प्रोसेस के बारे में भी बात कर रहे थे यानि तुम्हारा डिपार्टमेंट शुरू हो जाओ फिर चाचा जी, ओनलाइन प्रक्रिया के बारे में मैं भी बता सकती हूँ, क्योंकि अभी अपनी छोटी बहन जो की 18 की हो गई है, उसका ओनलाइन आवेदन किया है मैंने लेकिन एक बात और जोड़ देता हूँ बच्चो क्या चाचा जी? यह जरूरी नहीं कि 18 वर्ष के हो जाएं, 17 वर्ष का होने के बाद युवा फॉर्म 6 भर कर पंजी करण का आवेदन कर सकते हैं, 18 वर्ष का होते ही उनका रिजिस्ट्रेशन स्वेमी अपडेट हो जाएगा, उन्हें दो बारा आवेदन करने के आविशक्ता नहीं होगी तो आवेदन के लिए आपको www.nvsp.in portal पर जाना होगा और वहाँ एक ID बनानी होगी और उसमें login करना होगा, वहाँ पर register as new voter पर क्लिक करें और form 6 भर के मतदाता बनने के लिए आवेदन कर सकते हैं लेकिन एक बात और बता देता हूँ बच्चो, election commission of India ने मतदाता पंजी करन के लिए वर्ष में चार अरहक तितियां शुरू की हैं, जो हर वर्ष एक जनवरी, एक एप्रेल, एक जुलाई और एक अक्टूबर निश्चित की गई हैं यानि अगर आप 18 वर्ष के हो गए हैं, तो आप बताई गई तितियों में से किसी एक पर मतदाता के रूप में पंजी करन करा सकते हैं हाँ, इसके अलावा चुनाव आयोग ने वोटर हेल्पलाइन नाम का एक आप भी बनाया है, जिसे Android यूजर प्ले स्टोर से और iOS यूजर अप स्टोर से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं इसे ओपन करके वोटर रेजिस्टेशन आप्शन में आप क्लिक करें और दिये गए स्टेप्स को फॉलो करके आसानी से आवेदन कर लें और आप चुनाव आयोग के एप से ये फॉर्म 6 भरके चाहें तो अपने वोटर कार में सुधार भी कर सकते हैं सही कहा तुमने कलपना यहां यह समझना जरूरी है कि वोट देना नागरिक का ऐसा हधिकार है जिसे मतदाता बन कर ही पूरा किया जा सकता है बिल्कुल अपने पंजीकरन की प्रक्रिया प्रतेग युबा को शुरू कर देनी चाहिए कलपना जी क्यों न हम लगे हाथ जरूरी विविन फॉर्म्स की जानकारी भी देते चलें जिसे की वोटर्स को सुविधा भी हो जाए जी बिल्कुल अब देखिए एलेक्शन कमिशन के कुल पांच तरह के फॉर्म्स होते हैं पहला फॉर्म है फॉर्म 6 और नए मतदाता के पंजीकरन के लिए इसका उप्योग किया जाता है और दूसरे वाल फॉर्म को 6A कहते हैं इस फॉर्म के द्वारा भारत के वे नागरेक मतदाता सुची में अपना नाम शामिल करवाने के लिए आवेदन करते हैं जो दुनिया के दूसरे देशों में जाबसे हैं ऐसे लोग आप प्रवासी भारतिय कहे जाते हैं और एक फॉर्म 6B भी है जिसे बहुत आवश्यक माना जाता है एक भारतिय मतदाता इस फॉर्म के जरिये अपने आधार कार्ड का लिंक अपने इलेक्टोरल रोल से करने का आवेदन देता है इलेक्टोरल रोल मतलब निर्वाचक नामावली लेकिन भाई एक जरूरी बात आप सबको इहां बता दो क्या फॉर्म 6B भरने की कोई बाधिता नहीं होती है अच्छा मतदाता सूची में डुपलिकेट प्रविष्टियों को हटाने के लिए इस प्रावधान को शुरू किया गया है सभी नागरिक के लिए जरूरी है कि उ इससे ही आवेदन किया जाता है और आखरी फॉर्म है फॉर्म आठ यानी एट निर्वाचक नामावली में पहले से दी गई जानकारियों में सुधार या शुद्धी या एपिक कार्ड को बदलने और दिव्यांगजन चिन्हित करने के लिए फॉर्म आठ भरा जाता है ठीक बताया ना चाचा जी बिल्कुल ठीक बताया भारती विटिया अरे भारत और भारती मैं तुमको बताना भूल गया चलो सुनाई देता हूं भारत तुम्हारी कूरसी के पास रखे मेरे मोबाइल को देना गरा मुझे यह जी चाचा जी तो भाया एक रिकॉर्डिंग सुनव सुनवाईए सही समय पर वोटर लिस्ट पर नाम जुड़ेगा और हम अलग से कोई आवेदन नहीं करना होगा हम सब एक जिम्मेदार वोटर बनेंगे बच्चों ये विद्यार्थी भी थी और हमारी श्रोता भी जो स्कूल में मिली थी मुझे अपना संदेज रिकॉर्ड करवा दिया था इसने तो श्रोताओ आप भी हमारे साथ अपनी बात साजा कर सकते हैं रिकॉर्डिंग के माथेम से बस ध्यान रखे रिकॉर्डिंग एक मिनट से ज्यादा की ना हो और अपने रिकॉर्डिंग को आप हमें हमारे वाट्साप 99-9903-1950 नंबर पर भेज दें भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त श्री राजीव कुमार जी ने फर्स टाइम वोटर के विशह में कहा है कि नए मतदाताओं के रेजिस्ट्रेशन को सरल बनाने के लिए कानून में बदलाव किया गया है ताकि किसी भी नए वयसको को मतदाता सूची में पंजी करण और अपना वोटर कार्ड बनवाने के लिए साल भर का इंतजार न करना पड़े आये सुनते हैं ये जानकारी उनहीं की जुबानी जो हमारे यंग बोटर्स हैं जिनकी 18 साल की आयू पूरी होने पर जो निर्वाचन सूची में नाम लिखा सकते हैं उनके लिए 1st January of every year एक डेट होती थी क्वालिफाइं अब उसको साल में चार बार करते हैं यानि हर क्वाटर में वो बोटर बन सकते हैं तो अगर किसी की जनम दो जनवरी को होती थी तो उसको एक साल वेट करना पड़ता था बोट देने के लिए अब हर क्वाटर के 1st में बन सकते हैं और अब तो निर्वाचन आयोग ने ये भी किया है कि अगर आप 17 साल हो चुके हैं तो अगले साल के लिए एडवांस में अपना नाम का भर दीजे बोटर आपको तभी बनेंगे जब आप अठा रहे के होंगे लेकिन उसको हमारी मशी मुख्य चुनाव आयुकत श्री राजीव कुमार जी ने कितने अच्छे ढंग से अपने मन की बात कह दी है हमारी युवा शक्ती सही अर्थों में डिजिटल शक्ती है डिजिटल तक्नीक की शक्ती से लैस हमारे युवा आज पूरे आत्न विश्वास के साथ अपने हुनर का लोहा पूरे विश्व में मनवा रहे हैं दिर्वाचन आयोग ने सबकी भागिदारी के लिए कई ऐसे मोबाइल आप शुरू किये हैं जिनका उप्योग करके घर बैठे ही हम लोग तांत्रिक प्रक्रिया से जुड़ सकते हैं घर बैठे? मुझे इस बात पर कुछ याद आ गया क्या या याद? कुछ स्टूरेंट्स ना मेरे घर पर मेरा इंदजार कर रहे हैं मुझे निकलना होगा मैं चलती हूँ कोई बात हो ना तो मुझे फोन कर लेना कल्पना पिठिया सुनो सुनो तुम्हारी स्कूटी की सभारी आज मेरे भागे में भी है मुझे भी जरा रामकिशन भाई साब के आँ छोड़ती जाना अरे हाँ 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 चाचा जी क्यों नहीं आईए? बाई कल्पना बाई बाई चाचा जी बाई बच्चों बाई भारती क्यों न अब एक सेलेब्रेटी आइकॉन प्रख्यात फिल्म अभिनेता राजी वर्मा से उनके विचारों को सुन भी हाँ हाँ क्यों नहीं? नमस्कार मित्रो मैं राजी वर्मा आप सबको प्रणाम करता हूँ आपका विजन दन करता हूँ आप सबको शुबका मनाये देता हूँ दोस्तों मैं अपने आपको बहुत भागशाली समझता हूँ कि मुझे मतदाता जंक्शन के माध्यम से आप से बात करने का आप से मुखातिब होने का मौका मिल रहा है हम आपसे अपेक्षा रखते हैं कि आप हर चुनाओ को एक तिहार की तरह मनायें ना केबल अवश्य रूप से खुद वोट दें बलकि अपने पूरी परिवार को महलेवालों को अपने आजपास के सभी लोगों को चुनाओ के दिन वोट देने के लिए प्रोचसाहित करें याद रखिए दोस्तों चुनाओ में प्रिस्टेक वोट बड़ा कीमती होता है जो देश को एक निश्पक्ष मजबूत और 27 सरकार देने के लिए बहुत आवश्यक है एक बार फिर से आपका अभिनेंदन करता हूं शुब कामनाय देता हूं आपको प्रणाप करता हूं धन्यवाद नमस्कार जय हिन वाह क्या बात कही है हमारे सेलिबरेटी आइकॉन अभिनेता राजीव वर्मा ने भारती अब चलिए क्विज सेक्शन में अपने श्रोताओं को भी मद्दाता जंक्शन के क्विज में भाग लेने और गिफ्ट जीतने का मौका देते हैं क्या था पिछले बार का सवाल हमने पूछा था निर्वाचन के लिए एम सी सी या आदर्श आचार सहिता किस दिन या तिथी से लागू हो जाती है और इसका सही जवाब है जिस दिन या तिथी से चुनाओं की घोशना की जाती है हमारे बहुत सारे श्रोताओं ने हमें सही जवाब दिया है आपको बहुत बहुत बधाई और अब सुनिए आज का सवाल सुनने वालों की सुविधा के लिए सवाल मैं दोहरा देती हूँ सवाल है फर्स टाइम वोटर के लिए कौन सा फॉर्म भरने की आविशक्ता होती है और इसका जवाब हमारे श्रोता डबल नाइन डबल नाइन जीरो त्री वन नाइन फाइब जीरो पर वाट्स अप करते हैं तो चलते हैं और अगले सब्ता फिर मिलते हैं एक नए विशय के साथ आपके अपने कारिक्टरम मत दाता जंक्शन पर तिपते के लिए अपना खूब ध्यान रखिए नमस्कार करते हैं